Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. दोस्तों आज की video में मैं आपको सिखाऊंगा डबल कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग कैसे की जाती है और किस प्रकार से कटोरियों को आपस में अटैच किया जाता है। दोस्तों जो फार्मूला, जो बारीकियां आपको आज की video में सीखने को मिलेंगी, निसंदेह आप एक बार इस video को पूरा देख लोगे तो दोस्तों किसी भी साइज़ का आप डबल कटोरी ब्लाउज़ बना सकते हो। बहुत बारीकी से ये मैंने video बनाई है। video थोड़ी लंबी ज़रूर है दोस्तों, लेकिन एक बार video देखें तो आप नो एनी डाउट आसानी से किसी भी साइज़ का katoriblouse बना सकते हो। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की video और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरे पास ये जो फैब्रिक है एक नॉर्मल फैब्रिक है और बहुत आसानी से मार्केट में उपलब्ध हो जाते हैं। इस तरह के कपड़े को बोलते हैं रूबिया। और दोस्तों इस कपड़े की जो टोटल अगर लंबाई की बात की जाए तो वो है लगभग 90 सेंटीमीटर। 90 सेंटीमीटर में सिर्फ 2 सेंटीमीटर कम है। और बात की जाए इसकी विड्थ यानी इसकी चौड़ाई की, तो ये देखिए 20 दूनी 40, यानी टोटल इसका जो पन्ना है यानी इसका जो अर्ज है वो है टोटल 40 इंच का। अब दोस्तों बात करते हैं कि डबल कटोरी ब्लाउज की जब आपको कटिंग करनी है तो सबसे पहले हमें हमें जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो पड़ती है मेजरमेंट की। तो ये देखिए दोस्तों ये जो मेजरमेंट है ये एक बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ही इसकी मैं कटिंग करूँगा। इसकी जो लंबाई है तैयार वो है 14 इंच ब्लाउज़ की, सीने का जो नाप है वो है 34, कमर 28 है, बाजू की लंबाई 6 इंच है और आगे से गोलाई है 11 इंच। एन बी का मतलब होता है नेक बैक वो है 7 इंच, एन एफ का मतलब होता है नेक फ्रंट वो है 6.5 इंच। तो दोस्तों सबसे पहले जो मैं कटिंग करूंगा वो करूंगा पीछे वाले हिस्से की, यानी पीछे का जो हिस्सा है इसका बैक पार्ट उसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है ये देखिए, सबसे पहले आपको कपड़े को इस प्रकार से बिछाना है। ये देखिए किनारे वाले जो हिस्से हैं ये आपको उस तरफ रखना है और जो बंद वाला हिस्सा है वो आपको अपनी तरफ रखना है। अब सबसे पहले आपको कौन सा मार्क लगाना है वो आपको मैं बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए सबसे पहले आपको पीछे का जो हिस्सा काटना है तो उसको भी फोल्ड करने के लिए पीछे आपको कपड़ा चाहिए 1 इंच या सवा इंच या 1.5 इंच, आप जितना चाहो रख सकते हो, लेकिन कम से कम आपको 1 इंच तो चाहिए। मैं पीछे से जो फोल्ड करने के लिए कपड़ा लूँगा वो लूँगा 1.5 इंच। तो ये देखिए ये 1.5 इंच पे मैंने निशान लगा दिया है। इसके बाद दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाया है, अब इस निशान से आपको लेनी है लंबाई। लंबाई इसकी 14 इंच है, तो 14 में आपको दोस्तों आधा इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा इस जगह से, देखिए, क्योंकि आधा इंच इसमें क्या सिलाई में चला जाता है। जब हम इसमें सिलाई करते हैं इसके दोनों पार्ट जोड़ते हैं आगे पीछे के, तो 14.5 पे निशान लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों बात आती है इसके शोल्डर के मार्क की। शोल्डर का मार्क आपको कैसे करना है, बहुत सिंपल फार्मूला है दोस्तों। अगर पीछे से गला डीप है, डीप का मतलब होता है 5 6 7 8 9 10, अगर इससे भी ज़्यादा डीप गला है तो उसका फार्मूला अलग है। लेकिन अगर 7 8 9 इंच तक आपका गला होता है तो बिल्कुल सिंपल फार्मूला ये है कि आपको जो तीरा होता है, तीरा रखना होता है 6 इंच, ये देखिए। लेकिन अगर ज़्यादा डीप गला है तो उसमें आपको तीरे को थोड़ा कम करना पड़ता है, क्योंकि दोस्तों जितना ज़्यादा डीप गला होगा उतना ज़्यादा फैलता है। तो अगर आपका ज़्यादा डीप गला है, मान लीजिए 11 इंच है, 12 इंच है, तो आपको जो शोल्डर लेना है वो लेना आपको 5.5 इंच, लेकिन एक इसमें 7 इंच का गला है इसलिए हम शोल्डर लेंगे 6 इंच। तो ये दोस्तों ये तो है शोल्डर निकालने का फार्मूला। लेकिन अगर किसी का गला बोट नेक है या फिर कॉलर वाला है या फिर बहुत छोटा गला है तो उसके लिए क्या करना होता है, उसके लिए दोस्तों जितना भी किसी का तीरा होता है उतना ही रखना पड़ता है, क्योंकि जब छोटा गला होता है या बोट गला होता है उसको में बिल्कुल भी फैलाव नहीं हो पाता। तो जैसे मान लीजिए किसी का तीरा सोलह इंच है तो सोलह का आधा कितना होता है आठ, तो आपको आठ इंच तीरा रखना है। मान लीजिए पंद्रह इंच है तो पंद्रह का आधा होता है साढ़े सात, साढ़े सात रखना है। तो ये एक फार्मूला, इस फार्मूले को हमेशा याद रखें कि अगर गला पीछे से डीप है पाँच छः सात आठ नौ दस इंच तक, तो पीछे से आपको जो इत-, इतना बड़ा अगर गला है तो तीरा रखना है आपको छः इंच। छः इंच वाला जो मैंने निशान लगाया दोस्तों उसको बिल्कुल सीधा लेके जाना है आपको इस प्रकार से। अब बात करते हैं आर्म होल की। आर्म होल कैसे निकालना है, बिल्कुल सिंपल फार्मूला ये होता है कि जितना भी आप तीरा लेते हो उसमें बस आधा इंच प्लस कर दें। जैसे छः इंच मैंने तीरा लिया है तो छः की जगह यहाँ से हम लेंगे साढ़े छः इंच, तो साढ़े छः पे इस प्रकार से निशान लगाएंगे। ये हो गया इसका आर्म होल। अब दोस्तों इसके बाद हमें एक निशान लगाना होता है नीचे ढाई इंच पर, ये देखिए इस प्रकार से। अब ये ढाई इंच पे जो मैं निशान लगा रहा हूँ इसका क्या फार्मूला है दोस्तों, ये बहुत आसान होता है। एक्चुअली दोस्तों एक होती है लोअर ब्रेस्ट, एक होती है अपर ब्रेस्ट। हालांकि इसमें मैंने, अ, ये जो मेजरमेंट है ये अपर ब्रेस्ट का 34 है और जो लोअर ब्रेस्ट की बात की जाए तो एक लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट में जनरली जो डिफरेंस होता है एक इंच या डेढ़ इंच के करीब होता है। तो किस प्रकार से उसको इसमें मैनेज करना है वो मैं आपको बताऊंगा। ये ढाई इंच का निशान लगाना जरूरी होता है। अब ये जो मैंने ढाई इंच का निशान लगाया दोस्तों, इस निशान पर आपको ये जो इसकी अपर ब्रेस्ट यानी कि जो सीना है चौंतीस इंच है उसकी आपको करनी है मार्किंग। कैसे, जब आप किसी का बॉडी मेजरमेंट लेते हो तो दोस्तों ये फिक्स नाप है चौंतीस, इसमें आपको दो इंच प्लस करना है यानी कि दो इंच की लूजिंग देनी है। अगर फिक्स चौंतीस, चौंतीस इंच से ही मैं कटिंग करता हूँ तो ब्लाउज टाइट हो जाएगा, बिल्कुल फंस जाएगा, तो दो इंच की लूजिंग देनी होती है। चौंतीस में दो जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स यानी छत्तीस इंच। तो छत्तीस इंच के हिसाब से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो छत्तीस का दोस्तों अब आपको करना है एक चौथाई, और छत्तीस का एक चौथाई कितना बनता है, वो बनता है नौ। तो यहाँ पर आपको नौ इंच पे एक निशान लगाना है, ये देखिए इस जगह नौ इंच पे निशान लगा दिया। अब बात करते हैं कमर की। कमर है अट्ठाईस। तो दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखें, जब भी आप किसी भी तरह के ब्लाउज की कटिंग करो कमर में बिल्कुल भी लूजिंग नहीं दी जाती। कमर अट्ठाईस तो अट्ठाईस ही रखेंगे। तो अट्ठाईस का एक चौथाई कितना होता है, सात, सात चौक अट्ठाईस। इसके अलावा दोस्तों पीछे वाला जो हिस्सा मैं काट रहा हूँ तो पीछे वाले हिस्से में हमेशा पीछे की तरफ डार्ट्स डलती हैं, दो प्लेट्स डलती हैं। तो प्लेट्स के लिए मार्जिन लेना होता है डेढ़ इंच, तो डेढ़ इंच के लिए हमने मार्जिन ले लिया प्लेट्स के लिए। ये देखिए अब इन दोनों निशानों को आपस में इस प्रकार से मिलाएंगे। अब इसके अलावा दोस्तों ये जो मैंने मेजरमेंट लिया है यहाँ से लिया टोटल नौ इंच। तो बस एक चीज़ याद रखना, ये निशान मैंने लगाया आर्म होल से जस्ट नीचे ढाई इंच पर। अगर आप चाहते हो कि आपके आर्म होल में बिल्कुल भी झोल ना आए किसी भी तरह से, तो इसमें आपको अगर आपने लोअर बेस्ट का मेजरमेंट नहीं भी लिया तो बस एक फार्मूला याद रखें, जैसे यहाँ से टोटल नौ है तो यहाँ से आप, आप आधा इंच कम कर लें, यानी कि साढ़े आठ पर निशान लगाएं। यानी कि ये जो सिलाई है बिल्कुल सीधी नहीं आएगी, हल्की से अंदर की तरफ घुमाव देना है आपको। इससे क्या है कि आपके आर्म होल में कभी भी झोल नहीं आएगा। और लोअर बेस्ट अगर आपने नहीं भी नाप लिया तो कोई दिक्कत नहीं, इसमें अंदर की तरफ घुमा के सिलाई लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों इस निशान पे तो आ जाएगी सिलाई। इसके अलावा इसमें आप एक्स्ट्रा मार्जिन रख लें कम से कम डेढ़ इंच या दो इंच।
क्योंकि अगर मान लीजिए कभी ब्लाउज लूज़ करना हो तो अगर आपके पास एक्स्ट्रा मार्जिन होगा तो आप लूज़ कर पाओगे। तो दोस्तों इस प्रकार से ये जो मैंने डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था प्लेट्स के लिए, तो उस प्लेटों को कैसे लगाना उसकी भी मार्किंग यहाँ पे कर देता हूँ। यहाँ से चार इंच की दूरी पर निशान लगाएंगे और लगभग चार इंच इसकी जो है ऊंचाई रखेंगे प्लेटों की। इस प्रकार से सीधा एक निशान लगा देते हैं और ये प्लेट आपकी इस प्रकार से डलेंगी। ये देखें, यानी कि जो डेढ़ इंच का जो एक्स्ट्रा मार्जिन है वो यहाँ पर कवर हो जाएगा। ये जो प्लेट्स के मार्कर लगाने हैं आपको डेढ़ इंच पे ही लगाने हैं, जैसे कि मैंने लगा दिए हैं, ये देखिए। इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं इसमें जो आर्म होल में घुमाव दिया जाता है वो कितनी दूरी पे दिया जाता है। यहाँ पर एक एरो का निशान लगा लें इस प्रकार से, यहाँ से दूरी लेनी है आपको डेढ़ इंच, ये देखें, और यहाँ से हल्के हल्के डॉट लगाते हुए आएँ और डेढ़ इंच के साथ मिलाते हुए इसको इस प्रकार से लेकर जाएँ। तो फ्रेंड इस प्रकार से आप देख सकते हो पीछे वाला पार्ट है, इसकी मैंने पूरी मार्किंग कर ली है। अब इस मार्किंग पे मैं करूँगा कटिंग। बस कटिंग करते समय आपको एक चीज़ का ध्यान और रखना है, इसको भी कभी सीधा नहीं काटना, यहाँ से आपको हल्का सा डाउन लेना होता है आधा इंच, इसको बोलते हैं दोस्तों डाउन, यानी कि शोल्डर डाउन हमें जो करना होता है आधा इंच करना होता है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो पीछे वाले पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है। अब मैं आपको बताता हूँ कि फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग आपको किस प्रकार से करनी है। ये देखिए बैक वाला जो पार्ट है वो मैंने इधर से निकाला है, लेकिन जब फ्रंट वाले पार्ट की हम कटिंग करेंगे तो इस कपड़े को आपने इस प्रकार से फोल्ड कर लेना अपनी तरफ। ये देखिए मैंने इसको अपनी तरफ फोल्ड कर लिया है, क्योंकि दोस्तों फ्रंट ओपन है तो ये देखिए फ्रंट ओपन के लिए ओपन स्पेस चाहिए आगे से, तो ये देखिए किनारे वाले हिस्से मैंने अब मेरी तरफ कर लिया है। अब दोस्तों सेम उसी प्रकार से जैसे हमने बैक की कटिंग करी उसी प्रकार से मार्क इसमें लगाएंगे। सबसे पहले आपको नीचे फोल्ड करने के लिए डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है। ये देखिए ये मैंने डेढ़ इंच का मार्जिन लिया है, ठीक है। अब जब मैंने पीछे वाले भाग की कटिंग करी थी तो फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल मैंने कितना लिया था, साढ़े चौदह इंच। लेकिन जब फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करोगे तो साढ़े चौदह की जगह आपको पंद्रह इंच लेना है, यानी कि आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है। ये आधा इंच एक्स्ट्रा क्यों लिया जाता है दोस्तों, इसके पीछे जो गणित है वो एक्चुअली ये है कि इसी पार्ट में से हमने बेल्ट की भी कटिंग करनी है, तो बेल्ट को जब काटने के बाद दोबारा हम जोड़ेंगे तो आधा इंच उसमें भी चला जाता है। तो इस प्रकार से टोटल मैंने लिया है यहाँ से कितना, पंद्रह इंच। अब जैसे मैंने बैक में मार्क करे हैं उसी प्रकार से आप मार्क करेंगे। ये देखिए छः इंच मैंने लिया था तीरा और इसको बिल्कुल सीधा लेके जाएंगे। आर्म होल लेंगे कितना, साढ़े छः, सीधा निशान लगाएंगे एक, बिल्कुल उसी प्रकार से ढाई इंच पे एक निशान लगाना है आपको। यहाँ से टोटल लेना है नौ चौक छत्तीस, ठीक है, और इस यहाँ से लेंगे साढ़े आठ, आधा इंच अंदर की तरफ घुमाव देते हुए ताकि आर्म होल में झोल ना आए। और दोस्तों अब बात करते हैं इसमें नीचे कमर वाले हिस्से में। तो दोस्तों जब मैंने बैक पोर्शन की कटिंग करी थी तो आप देखें कमर टोटल अट्ठाईस है तो अट्ठाईस का एक चौथाई कितना होता है, सात चौक अट्ठाईस, और मैंने डेढ़ इंच इसमें एक्स्ट्रा लिया था। लेकिन फ्रेंड्स जब हमने फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करनी है तो इसमें क्या होता है कि जैसे पीछे तो प्लेट लगा दी, हम डेढ़ इंच की लगा देते हैं, लेकिन फ्रंट वाले पार्ट में हम इस जगह से इसकी निकालेंगे बेल्ट, और बेल्ट में दोस्तों प्लेट्स नहीं लगती। एक्चुअली जो प्लेट्स लगाई जाती है वो लगाई जाती है कटोरी में। तो कटोरी में हम प्लेट्स लगाएंगे तो यहाँ से क्या करना है, सात चौक अट्ठाईस पे आपको सीधा एक निशान लगा देना। ये देखिए इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन आपको नहीं लेना प्लेट्स के लिए। वैसे आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन जरूर लेना है, जैसे कि हमने इसमें एक्स्ट्रा लिया था बैक में। ये देखिए डेढ़ इंच इधर से, और जैसे ये नौ चौक अट्ठाईस है तो डेढ़ इंच इधर से, इस प्रकार से। अब दोस्तों इन निशानों को आपस में मिलाएंगे इस प्रकार से। एक एरो का निशान दोस्तों इधर लगाना है, यहाँ से डाउन लेना है अब वही आधा इंच। अब इसमें मैं मार्क करूँगा पहले गले की, वो गले के मार्क करने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा बेल्ट कहाँ से निकालनी है और इसमें जो कटोरी की शेप कैसे देनी है। तो पहले गले का मार्क कर लेते हैं। गला आगे से दोस्तों तैयार है जो साढ़े छः इंच, तो साढ़े छः की जगह हम लेंगे सात इंच, क्योंकि आधा इंच मार्जिन में भी चला जाएगा। गले की चौड़ाई लेंगे हम यहाँ से लगभग पौने तीन इंच। बाकी हर किसी की चॉइस होती है, एक नॉर्मल जो गला होता है फ्रेंड्स वो ढाई या फिर पौने तीन के करीब ही बनता है। ये देखिए सीधा इस प्रकार से निशान लगाएंगे, यहाँ से देंगे गले की गोलाई। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी बेल्ट की, बेल्ट आपको कैसे और कहाँ से निकालनी है। दोस्तों ये जो निशान दिख रहा है आपको, इस निशान से आपको करना कुछ नहीं, बहुत आसान है। एक दो इंच पर सीधा निशान लगाना है, ये देखिए दो इंच इधर और दो इंच इधर, सीधा निशान लगा दें। ये देखिए अब क्या करना है, ये बेल्ट जो मैं आपको दिख रही होगी दोस्तों, यहाँ बेल्ट की शेप अभी मैं बनाता हूँ कैसे बनेगी। यहाँ से आपको लगभग तीन इंच एक निशान लगाना है और दोस्तों जो तीन इंच पे मैंने निशान लगाया है यहाँ से आपको हल्का हल्का घुमाव देना है इस प्रकार से। यानी कि जो बेल्ट होती है फ्रेंड्स हमेशा ऊपर की तरफ इस प्रकार से थोड़ा घुमाव दिया जाता है और ये जो घुमाव होता है ये लगभग एक इंच का यहाँ पर होता है। ये देखिए यहाँ से दूरी लेनी है तीन इंच और इस प्रकार से हल्का हल्का से घुमाव देके आपको इसमें निकालना है। तो दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक इस प्रकार से जो टोटल है आपकी ये बेल्ट निकल जाएगी। बेल्ट निकालने के बाद दोस्तों अब बात करेंगे इसमें आर्म होल में गोलाई कैसे देनी है। जब पीछे वाले पार्ट की कटिंग की थी दोस्तों, यहाँ से मैंने दूरी ली थी कितनी, डेढ़ इंच, ठीक है। लेकिन वो पीछे वाला पार्ट था इसलिए डेढ़ इंच ली थी, लेकिन जो फ्रंट वाला हिस्सा होता है उसके आर्म होल की जो गोलाई होती है थोड़ी कम होती है, तो वो आपको कितनी लेनी है, तो डेढ़ का आधा कितना होता है, डेढ़ का आधा होता है पौन इंच। तो आपको बिल्कुल सेंटर में पौन इंच पे एक निशान लगाना है यहाँ पर। तो इसमें जो गोलाई देनी है आपको पौन इंच पे ही गोलाई देनी है। इस प्रकार से लेकर आए चौक से निशान लगाते हुए, और इस प्रकार से देखिए आपको देनी इसमें गोलाई। तो ये इसका फ्रंट वाला पार्ट है। दोस्तों इतना कुछ करने के बाद अब बात करते हैं इसमें कटोरी की। एक्चुअली हम काट रहे हैं डबल कटोरी का, तो डबल कटोरी का ब्लाउज तभी कटेगा जब पहले सिंगल कटोरी कटेगी। तो दोस्तों किस प्रकार से कटिंग होगी ये देखिए, बिल्कुल सिंपल फार्मूला। इस जगह से एक निशान लगाना तो है आपको एक इंच पर, ये इसका आर्म होल वाला हिस्सा है, यहाँ से एक निशान लगाना है आपको ढाई इंच पर। ये देखिए इन दोनों निशानों को आपस में मिलाएं इस प्रकार से।
अब इन निशानों को जाके मिलाना कहाँ पर है, बिल्कुल सिंपल है। ये जो आपकी कमर वाला हिस्सा है दोस्तों, जो हमने बेल्ट पे निशान लगाया है, यहाँ से आपको एक निशान लगा था तीन इंच पे, देखिए बस यहीं पे जाके आपको उसको मिलाना है इस प्रकार से। ज़्यादा गणित लगाने की इसमें जरूरत नहीं पड़ती। ये देखिए इस प्रकार से इसको मिला दें और अब आप देख सकते हो दोस्तों ये, ये आपको कटोरी की शेप दिख रही होगी। अब स्टेप बाय स्टेप सारे पार्ट्स की हम इसमें जो है कटिंग करेंगे अलग अलग। कैसे, सबसे पहले इसकी बेल्ट की कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कट चुकी इसकी बेल्ट, ठीक है। बेल्ट के बाद अब देखिए इस प्रकार से गले की कटिंग होगी। गले की कटिंग दोस्तों मैंने कर ली है। अब इसकी जो कटोरी वाली शेप हमने बनाई है यहाँ से हम कटिंग करेंगे, ये देखें इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स अब आप देख सकते हो ये इसका फ्रंट वाला पार्ट है, ये इसकी बेल्ट हो चुकी है और बैक पार्ट की मैंने कटिंग ऑलरेडी कर ही ली है। इनको रखते हैं फिलहाल साइड में। अब जो मेन काम है दोस्तों वो है इसकी पहले बाजू निकालेंगे और बाजू निकालने के बाद जो डबल कटोरी की कटिंग आपको कैसे करनी है वो मैं आपको बताऊंगा। तो बाजू दोस्तों हम कहीं, कहीं से भी निकाल सकते हैं। ये देखिए इधर भी हमारे पास कपड़ा है और इधर भी कपड़ा है। तो इस प्रकार से देखिए इधर से मैं बाजू निकालता हूँ, कपड़ा डबल है, इसको इस प्रकार से फोल्ड करेंगे। सबसे पहले आपको एक मार्क लगाना है यहाँ पर बाजू को आगे से फोल्ड करने के लिए। आप एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच जितना चाहो रख सकते हो। बाजू की लंबाई कितनी है, बाजू की लंबाई दोस्तों छः है, तो छः की जगह साढ़े छः लेंगे क्योंकि आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। इस जगह से दोस्तों एक निशान लगाया जाता है तीन इंच पर डाउन करने के लिए, जो इसमें घुमाव होता है वो अक्सर तीन इंच का ही दिया जाता है, एक फार्मूला होता है। अब फ्रेंड्स बाजू के आगे से गुलाई कितनी है, वो है ग्यारह, ग्यारह का आधा कितना होता है साढ़े पाँच, साढ़े पाँच पर निशान लगा दिया। अब यहाँ से लेकर आपको इस प्रकार से नीचे लेकर आना है चौक को और ये मार्क करने हैं। लेकिन दोस्तों ये मार्क कहाँ तक लगाने हैं, कैसे लगाने हैं, ताकि ब्लाउज़ का आर्म होल और जो स्लीव्स का आर्म होल है दोनों परफेक्ट आ जाए। सिंपल फार्मूला ये होता है, जैसे कि आपको पता है कि इसका जो सीने का नाप वो है चौंतीस, थर्टी फोर, तो चौंतीस का आपको करना है दोस्तों एक चौथाई, वो होता है साढ़े आठ। इस प्रकार से क्रॉस में साढ़े आठ पे निशान लगाएं, ये देखिए साढ़े आठ यहाँ पर आ रहा है। अब साढ़े आठ पे निशान लगाने के बाद आपको आधा इंच कम करना है, आधा इंच कम कर दिया, ये देखिए इस प्रकार से। अब इन दोनों निशानों को आपस में मिलाना है और दोस्तों इस फार्मूले से जब भी आप बाजू की कटिंग करोगे तो बाजू हमेशा आपकी परफेक्ट ही आएगी। सिलाई लगेगी इस निशान पर, इसके अलावा एक्स्ट्रा मार्जिन आप एक इंच डेढ़ इंच जितना चाहो रख सकते हो। तो ये हो गई दोस्तों इसकी बाजू की कटिंग। बाजू का जो फ्रंट वाला पार्ट होता है दोस्तों उसमें क्या करना पड़ता है, उसमें हमें इस प्रकार से हल्का हल्का सा कटिंग करनी पड़ती है एक्स्ट्रा, जैसे हमने फ्रंट वाले आर्म होल में करी थी इसी प्रकार से बाजू के आर्म होल में भी कटिंग करनी पड़ती है।
यहाँ पे बाजू का साइज लिख देते हैं, ग्यारह इंच इसकी गोलाई है। यहाँ पे कट लगाएंगे। इस कट का मतलब ये होता है कि हमें इतना यहाँ से आगे से फोल्ड करना है। तो फ्रेंड्स स्लीव्स की कटिंग हो चुकी है। अब बात करते हैं इसकी कटोरी की। तो फ्रेंड्स कटोरी की कटिंग कैसे होगी, बस यही है मेन जो चीज़ आपको सीखने को है आज की video में। दोस्तों डबल कटोरी का ब्लाउज है, ये देखिए, ये जो है हमने जो कटिंग करी थी ये कटोरी निकल के आई थी बाहर। अब दोस्तों क्या करना है, आपको एक कटोरी उठा लेनी है, ये देखिए, ठीक है, एक को रखते हैं साइड में क्योंकि एक कटोरी से हमारा काम हो जाएगा। करना क्या है ये देखिए, अब इस कटोरी पर आपको करनी है मार्किंग। कैसे करनी है देखिए दोस्तों, आप इस कटोरी को देखें मैंने किस तरह से रखा है। इस जगह से आपको एक निशान लगाना है तीन इंच पर, ठीक है। इस जगह से आपको एक निशान लगाना है दो इंच पर। इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से देख लें दोस्तों। इधर से मैंने लिया है तीन इंच और इधर से लिया है मैंने दो इंच। इसके बाद यहाँ से देखें टोटल इसकी दूरी कितनी है, ये है पाँच, तो पाँच का आधा कितना होता है ढाई। ये बिल्कुल सेंटर में ढाई इंच पे एक निशान लगाया मैंने। और यहाँ पर जो दूरी लेनी है वो लेनी है आपको डेढ़ इंच, ये देखें। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाए मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ। कटोरी मैंने एक उठाई है, इधर से लगाया मैंने तीन इंच पर निशान, इधर से लगाया दो इंच पर और सेंटर में मैंने लगाया है डेढ़ इंच पर। अब ये जो मैंने निशान लगाया इनको इस प्रकार से आपको मिलाना है, ये देखिए इस प्रकार से इनको मिला दिया मैंने। एक चीज़ ध्यान रखनी है, बिल्कुल ट्रायंगल नहीं बनाना, हल्की हल्की यहाँ पे गोलाई देनी है आपको, बिल्कुल ट्रायंगल में नहीं काटना। अब ये जो मैंने निशान लगाए फ्रेंड्स, इन निशानों को आपने इस प्रकार से काट लेना है। देखें कटिंग मैंने कर ली है। अब दोस्तों एक कटोरी थी, इसके मैंने दो हिस्से कर लिए हैं, यानी कि हम बना रहे हैं डबल कटोरी। अब डबल कटोरी बनानी कैसे, ये तो दोस्तों एक केवल डेमो है और जो मेन कटोरी होती है किस प्रकार से कटती है देखिए। अब इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, इन दोनों टुकड़ों को मैंने रखना है यहाँ पर इस प्रकार से। ये देखिए कपड़ा बहुत है हमारे पास, तो एक कटोरी तो मैंने रख ली इधर, ठीक है, और एक कटोरी रख ली मैंने इधर। इनको बिल्कुल टच नहीं करना, यहाँ पर बीच में गैप देना है आपको लगभग एक इंच का, क्योंकि दोनों कटोरी जब आपस में जुड़ती हैं तो आधा आधा इंच क्या दोनों में मार्जिन चला जाता है। इस प्रकार से इसको रखें बिल्कुल आमने सामने, ये देखें। अब दोस्तों जैसे हम सिंगल कटोरी की कटिंग करते हैं वही फार्मूला इसमें यूज़ होगा। कैसे, ये देखिए, ये जो शेप है ना, ये वाली, ये है गले की शेप, तो गले की शेप तो एज it is ऐसे के ऐसे ही रहेगी, ठीक है। यहाँ से आपको आधा इंच ऊपर बढ़ाना है और जो नीचे वाला हिस्सा है दोस्तों ये वाला, यहाँ से आपको ये देखिए इस प्रकार से एक निशान लगाना है। इस चीज़ को थोड़ा सा बारीकी से आपको समझना होगा। ये देखिए ये निशान आपको लगाना है डेढ़ इंच पर। इसी प्रकार इस तरफ ये देखिए आपको डेढ़ इंच बढ़ाना है, ये देखिए, और ये जो बढ़ाया हुआ निशान है इसको इस प्रकार से मिलाएं इधर और इसको इधर मिला दें इस प्रकार से। अब इधर से मैंने जो आधा इंच बढ़ाया दोस्तों, इस आधा इंच को बढ़ाते हुए आपको इस प्रकार से राउंड में लेकर जाना है और नीचे वाले निशान से मिला लेना है। ये देखिए जो मैंने डेढ़ इंच पे लगाया है। सेम इसी प्रकार से इधर से जो मैंने डेढ़ इंच बढ़ाया है इसको इस प्रकार से आपको मिलाना है, ये देखिए।
और इसमें ऊपर जाके मिलाना है, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं नीचे की तरफ। नीचे आपको क्या करना है, नीचे यहाँ से आपको डेढ़ इंच नीचे लेकर जाना है। ये देखिए इंच टेप को यहाँ पर रखें बिल्कुल पास इसके, और डेढ़ इंच पे बिल्कुल सेंटर में एक निशान लगाना है। ये देखिए अब ये जो नीचे मैंने निशान लगाया है इसका फार्मूला है क्या, ये देखिए यहाँ से टोटल देखें कितना आ रहा है, इस निशान से लेकर यहाँ तक टोटल आठ इंच है, तो आठ का आधा कितना होता है चार, चार इंच पे बिल्कुल सेंटर में ये निशान है। डेढ़ इंच आपको लेकर जाना नीचे और इस प्रकार से डेढ़ इंच वाले जो निशान इसमें जाके आपको मिलाना है। दोस्तों थोड़ा सा हल्का सा आपको लगेगा ये पेचीदा काम, लेकिन पेचीदा नहीं है। एक दो बार आप कोशिश करोगे तो बहुत आसान तरीके से समझ जाओगे कि किस प्रकार से ये जो है कटोरी निकाली जाती है। अब फ्रेंड्स ये बीच का जो गैप दिख रहा है आपको, यहाँ पर भी आपको इस प्रकार से एक निशान लगाना है बिल्कुल सेंटर में। ये देखें इसको राउंड में घुमा के आपको लेकर आना है और इस प्रकार से निशान लगाना है। तो फ्रेंड्स अब ये जो चीज़ है ना ये वाली, इनका काम हो चुका है ख़त्म। और आप देख सकते हो कि ये डबल कटोरी मैंने इस प्रकार से इनमें मार्किंग मैंने कर ली है। अब जो मैंने मार्किंग करी है इस मार्किंग हम करेंगे कटिंग। ये देखें कैसे। इस कपड़े की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं, इसको रखते हैं साइड में। अब दोस्तों इसमें एक चीज़ जो है बताने वाली, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से आप समझ लेना ताकि आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। पीछे वाला जो भाग है दोस्तों यहाँ पे लिया था मैंने डेढ़ इंच प्लेट्स के लिए, लेकिन जो फ्रंट वाला हिस्सा था इसमें मैंने बिल्कुल भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लिया था। आप बेल्ट देख सकते हो जो इसका साइज है उसी अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे देखिए आज सात चौक अट्ठाईस पे मैंने निशान लगाया है और एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है, इसमें मैंने प्लेट का मार्जिन नहीं लिया। ये देखिए सात चौक अट्ठाईस। लेकिन जब हमने ये जो कटोरी बनानी है दोस्तों, इस कटोरी में हमें बस एक प्लेट लगानी है। वो प्लेट कैसे लगानी है ये देखिए, ये इसका सेंटर पॉइंट है, नीचे वाला हिस्सा आप देख सकते हो। यहाँ से आपको डेढ़ इंच इधर लेना है, डेढ़ इंच इधर लेना है। ये देखिए ये एक निशान लगा दिया मैंने। अब इस निशान पे आपको कट लगा लेना है। ये देखिए इस प्रकार से ये जो मैंने कट लगाया दोस्तों, ये कट है जो यही हमारी प्लेट से, ये देखिए ये कट से कट आपको मिलाना है और सीधी एक प्लेट लगानी है। ये जब प्लेट लग जाएगी दोस्तों, प्लेट कैसे लगेगी, कैसे कटोरी अटैच होगी, ये सारा का सारा प्रोसीजर मैं दोस्तों आपको सिखाता हूँ मशीन पर। फ्रेंड्स कटोरियों को कैसे जोड़ना है, कैसे बेल्ट लगानी है, एक एक चीज़ को पहले ध्यान से समझ लें। देखिए ये आप देख सकते हो नीचे का हिस्सा है बेल्ट का, ये इसका ये वाला हिस्सा है और ये पॉइंट इधर जुड़ेगा और ये चीज़ है इधर जुड़ेगी। लेकिन दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको इस प्रकार से मार्क लगा लेना है। प्लेन कपड़ा है, कोई कन्फ्यूज़न ना रहे इसलिए इस प्रकार से मार्क लगा लें ताकि उल्टे सीधे का अनुभव हो जाए, पता लग जाए कि कौन सा हिस्सा किधर रहेगा। ये देखिए ये बेल्ट पे भी मैंने मार्क लगा लिए। मार्क का मतलब ये होता है कि जिस तरह मार्क होते हैं हमें अंदाज़ा हो जाता है कि ये हमारा अंदर वाला हिस्सा है यानी उल्टा हिस्सा है। अब दोस्तों सबसे पहले आप उठाएंगे इस वाले हिस्से को। इसमें देखिए करना क्या है, ये जो मैंने कट लगाया ना ये वाले, इस कट को आपने पकड़ना है इस प्रकार से देखें, और आपको सिर्फ एक ही प्लेट लगानी है। देखिए ये जो कट है यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है और इस सिलाई को आपको इस प्रकार से लेकर जाना है बिल्कुल कॉर्नर पे। ये दोस्तों मैं आपको सिलाई लगा के दिखाता हूँ।
फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से प्लेट्स मैंने डाल ली है। प्लेट्स लगाने के बाद इसका जो लुक कुछ इस प्रकार से आपको नज़र आ रहा होगा। अब फ्रेंड्स करना क्या है, ये देखिए अब आपको उठानी है ये वाले कटोरी के दूसरे वाले हिस्से। क्या करना है आपको, ये देखिए इस प्रकार से इसको पकड़ें। अब ये वाला हिस्सा इधर अटैच होगा, ये वाला हिस्सा इधर अटैच होगा। कैसे अटैच होगा, बस बिल्कुल सिंपल, इसको यूँ पकड़ें, ये देखिए, और आपको लग रहा है ये गोलाई में है, ये गोलाई में नहीं। एक्चुअली दोस्तों ये भी गोलाई में है, लेकिन प्लेट लगाने के बाद इसकी जो शेप आपको सीधे नज़र आ रही है। अब इसको बिल्कुल आसानी से इस प्रकार से पकड़ेंगे, बिल्कुल बराबर, ये देखिए यहाँ से, और आधा इंच का मार्जिन लेते हुए इसमें इसको पकड़ते हुए सिलाई लगाएंगे और बिल्कुल आपका ये सिलाई बिल्कुल बराबर आएगी, इसके साथ जुड़ जाएगा। इसी प्रकार से ये वाला हिस्सा इधर इसके साथ जुड़ जाएगा। कैसे जुड़ेगा, आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई लगाने के बाद इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आएगा, आप देख सकते हो। सिर्फ एक ही प्लेट डलती है इसके अंदर, ये जो नीचे हमने लगाई थी डेढ़ इंच की प्लेट, और इसके बाद ये आप देखते हो इसकी दोनों कटोरियाँ जो हैं आपस में अटैच हो चुकी हैं और डबल कटोरी का इसमें अंदर लुक आ चुका है। अब दोस्तों कैसे इसके अंदर बाकी का प्रोसीजर करना है, आइए चलते हैं काउंटर पर। तो फ्रेंड्स कटोरी जो है हमारी दोनों तैयार हैं। अब इन दोनों कटोरियों को कैसे अटैच करना है, ये देखिए, ये जो फ्रंट वाले हिस्से हैं ना, इनको आपने इस प्रकार से आमने सामने रखना है। ये देखिए, यानी कि ये वाला हिस्सा इधर जुड़ेगा और ये वाला हिस्सा इधर जुड़ेगा, जो कि बहुत ही आसान है। ये देखिए इसको यूँ पकड़ें और यहाँ से पकड़ते हुए ये देखिए आधा इंच का मार्जिन आपको लेना है और राउंड राउंड में जैसे इसकी शेप है उसी शेप में इसको आपको सीधी सिलाई लगानी है। इसी प्रकार से ये वाली कटोरी भी आपकी जुड़ जाएगी। इसको इधर से पकड़ना है आपको और राउंड में घुमाते हुए आपको सिलाई लगानी है। ये सिलाई लगा के आपको मैं दिखाता हूँ। फ्रेंड्स ये देखिए एक तरफ से ये मैंने सिलाई लगा ली है और सिलाई लगाने के बाद ये कटोरी इसमें अटैच हो चुकी है, आप देख सकते हो। और इसी प्रकार से दोस्तों दूसरे वाले पार्ट में भी आपको कटोरी अटैच कर लेनी है। तो फ्रेंड्स कटोरियाँ भी अटैच मैंने कर ली हैं, आप देख सकते हो। अब इसके अंदर रह गई है बेल्ट। बेल्ट को अटैच करना बहुत आसान है। ये देखिए बेल्ट आप देख सकते हो, एक ये जो बेल्ट है इसकी एक इधर लग जाएगी और ये वाली बेल्ट इसमें इधर लग जाएगी। बहुत आसान है, इसको बस यूँ पकड़ना है और इस प्रकार से यहाँ पे सिलाई लगानी है। ये देखिए ये सिलाई लगा के मैं आपको इसका बेल्ट का भी फाइनल लुक दिखाता हूँ और बेल्ट लगाने के बाद दोस्तों कैसा लुक आएगा आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स ये सिलाई लगाते समय बस आपको जिस चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो प्लेट का मार्जिन है ना ये वाला, इस मार्जिन का बस आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है, इसको बिल्कुल साथ अटैच नहीं करना, इसको आपने इस प्रकार से घुमाना है। ये देखिए इससे क्या बिल्कुल भी खिंचाव नहीं रहेगा। जिस प्रकार से हम बाजू लगाते समय इस मार्जिन को घुमा देते हैं ना, इस प्रकार से देखिए, इससे क्या है कि बिल्कुल भी खिंचाव नहीं रहेगा, आराम से आपका कंफर्टेबल फील होगा। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से इसकी जो नीचे वाली जो बेल्ट है, बेल्ट को भी मैंने लगा लिया है और आप इसका पूरा का पूरा लुक देख सकते हो। ये कटोरी इसकी है, प्रॉपर शेप में इसकी आ चुकी है। इसी प्रकार से दूसरी बेल्ट भी आपको लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स बेल्ट भी मैंने नीचे लगा ली है और आप देख सकते हो कि पूरा का पूरा जो प्रॉपर इसका जो लुक है, इसका शेप है डबल कटोरी ब्लाउज़ का, वो आ चुका है। अब बाकी बात रही, इसको नॉर्मल ब्लाउज की तरह ये सिला जाएगा। इसमें एक तरफ हुक वाली पट्टी, एक तरफ आई पट्टी लगेगी, बैक में प्लेट्स डलेंगी और बाजू लगाई जाएंगी। दोस्तों बाकी अगर पूरी video बनाऊंगा तो काफ़ी लंबी video हो जाएगी। मेन मकसद था आज की video का डबल कटोरी ब्लाउज़ की कटिंग कैसे की जाती है और कैसे अटैच की जाती है, जो कि मैंने आपको बहुत बारीकी से सिखाने की कोशिश की है। अगर आपको video अच्छी लगी है, video पसंद आई तो प्लीज़ video को लाइक करें। चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.